Gaurav Bhatia जी, आपके साथ शुरुआत कर रही हूं। आम आदमी पार्टी पूछ रही है कि आप लोगों को कैसे पहले से पता रहता है? मनोज तिवारी ने पहले ही कह दिया था कि अब अरविंद केजरीवाल की भी इस मामले में गिरफ्तारी होगी। वो कह रहे हैं सियासी हथियार बना लिया है आपने ईडी को, नेताओं को जेल में भर रहे हैं, टॉप लीडरशिप।
देखिए अंजना जी, ऐसा है कि अगर अरविंद केजरीवाल और उनके तमाम भ्रष्टाचारी लीडर पढ़ाई लिखाई करते तो इस तरह के सवाल भी ना पूछते। कैसे पता चल जाता है? आपने एक सवाल पूछा, पूरा भारत पूरा दिल्ली कह रहा है जैसे जैसे जुड़ रही है कड़ी, अरविंद केजरीवाल के पास आ रही है हथकड़ी। और साथ में ये भी कह रहा है, आया था जनता का लाल बनकर, रह गया शराब कारोबारियों का दलाल बनकर। अब मैं सर्वोच्च न्यायालय के जजमेंट पे आता हूं जो 30 तारीख को आया है। अंजना जी, आपने कहा ना क्यों ऐसा लग रहा है, ऐसा इसलिए प्रतीत हो रहा है कि सर्वोच्च न्यायालय ने जो सख्त टिप्पणियां करी है, 8 महीने हो गए मनीष सिसोदिया जिनको कट्टर ईमानदार का सर्टिफिकेट दे रहे थे महाभ्रष्टाचारी पापी आपके कन्वीनर अरविंद केजरीवाल, उनको बेल नहीं दी सुप्रीम कोर्ट ने। एक मामले में नहीं, दो मामले में, सीबीआई के मामले में भी और ईडी के मामले में भी। और सख्त टिप्पणी क्या करी है मैं आपको बताऊं। पहली बात, सर्वोच्च न्यायालय ने कहा प्रथम दृष्टया यह प्रतीत होता है कि 338 करोड़ रुपए क्विड प्रो को, मतलब जो सरकार का कोष है उसको हानि, लेकिन अरविंद केजरीवाल की तिजोरी भर जानी। और ये स्पष्टता से कहा है। दूसरी बात, जिसको कट्टर ईमानदार बुला रहे थे मनीष सिसोदिया उप मुख्यमंत्री, 2 मोबाइल फोन नष्ट करते हैं क्योंकि उनको साक्ष्य और प्रमाण मिटाने होते हैं। आज सवाल ये पूछा जाना चाहिए अंजना जी कि अरविंद केजरीवाल क्या कानून से ऊपर है? पहला ये क्या पूछा नहीं जाएगा? आप में बताते हैं कि पत्ता नहीं हिलता है, पत्ता नहीं हिलता है अरविंद केजरीवाल से पूछे बिना। तो ये जो सारा शराब घोटाला हुआ ये बिना उनकी सहमति के हुआ है क्या? ये भी संभव नहीं है। तीसरी बड़ी बात है, आप बताइए अरविंद केजरीवाल जब राजनीति में कूदे क्या कहते थे? याद है अंजना जी आपको? वो कहते थे अगर किसी पे आरोप भी लग जाए तो उसको चाहिए कि जो पद उसने लिया हुआ है उससे इस्तीफा दे और फिर जब साफ हो जाए उसका नाम तब वापस आए। आज यही असूल अरविंद केजरीवाल पे क्यों नहीं लगना चाहिए? क्योंकि जो कमेटी बनाई गई जिसने ये सिफारिश करी थी शराब नीति की, उस मीटिंग की अध्यक्षता कौन कर रहा था? काउंसिल्स ऑफ मिनिस्टर की मीटिंग की अध्यक्षता मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कर रहे थे और इन्हीं के घर पे मीटिंग होती है। और मत भूलिए, एक शराब कारोबारी के लिए कहते हैं फेस टाइम करके, मेरा ही बेटा है, इसका ध्यान रखना। अब आप मुझे बताइए, जो भ्रष्टाचारी हैं वो अरविंद केजरीवाल के बेटे की तरह है? अरे दिल्ली की जनता फिर क्या है जिनको लूट खसोट रहे हो? और सबसे बड़ा सवाल अंजना जी जो पूछना चाहिए, आप क्या कहती हैं, ये क्या कहते हैं, हम क्या कहते हैं, छोड़ दीजिए। सर्वोच्च न्यायालय ने क्या कहा है? आपने सख्त टिप्पणी देखी है? दिल्ली उच्च न्यायालय ने क्या कहा है? ईडी कोर्ट और सीबीआई कोर्ट, ट्रायल कोर्ट ने क्या कहा है? छह बार इनकी बेल रिजेक्ट हुई। अगर पूर्व उप मुख्यमंत्री इतना भ्रष्टाचारी है तो असली भ्रष्टाचारी किंग पिन सरगना जो है इस घोटाले का, वो तो अरविंद केजरीवाल है। तो सबसे बड़ा घोटालेबाज कौन हुआ? अरविंद केजरीवाल। धन्यवाद।
ठीक है, कुलदीप कुमार जी अब जवाब दीजिए। अगर भ्रष्टाचार का गंभीर आरोप है, इसके बाद मैं रोहन जी फौरन आपके पास आऊंगी। गंभीर आरोप है, ऐसे में सवाल है कि हर चीज को साजिशन कह देना सा तो बहुत आसान है। बोलिए कुलदीप जी।
अंजना जी मुझे समय दीजिएगा। पहली बात तो ये, पहली बात तो ये कि गौरव भाटिया जी और इनके साहब के मुंह पे जो द, ये लाली है ना, ये अडानी की दलाली है, इनको ये बता दीजिएगा, इनको ये पता है, पूरा देश ही जानता है। दूसरी बात, इन्होंने बहुत सारे सवाल किए। अंजना जी बस मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, इन्होंने भी आपके चैनल पे कहा कि जो कोर्ट ने कहा और कोर्ट ने ये कहा कि सरकार को नुकसान हुआ है। पहले मैं इनको स्पष्ट कर दूं कि इस पॉलिसी के आने के बाद सरकार को सरकारी खजाने में फायदा हुआ है, ना कि नुकसान हुआ है, पहली बात। दूसरी बात, इन्होंने 338 करोड़ रुपए की बात करी। कोर्ट ने 338 करोड़ रुपए के लिए कहा है कि जो कमीशन 5% से बढ़कर 12% हुई, उसका फायदा कारोबारियों को पहुंचा, ना कि उससे को मनीष सिसोदिया जी का लेना है, ना उनके अकाउंट में। कोर्ट ने यह भी कहा कि ईडी आज तक की डेट में कोई भी सबूत मनी ट्रेल के आज तक प्रस्तुत नहीं कर पाई है। ये बात गौरव भाटिया जानते हैं और स्पष्ट रूप से ईडी को लताड़ने का काम किया। खैर मैं इन चीजों में नहीं जा रहा हूं, लेकिन मैं इस मुद्दे पे जा रहा हूं कि मुझे ये बता दीजिए कि ये आज की लड़ाई नहीं है ये।
नहीं नहीं, उस चीज पे तो जाते हैं ना उस चीज पे। अरे अरे एक सेकंड, एक सेकंड कुलदीप जी, वो वो उस चीज पर जाते हैं।
हाँ मैंने बताया ना अभी, मैं देखिए देखिए गौरव भाटिया जी बोले, आप मेरी बात तो पहले पूरी हो जाए अंजना जी।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, उस चीज पर जाना बहुत जरूरी है। नहीं नहीं, आप पूरी कर लीजिएगा, लेकिन आपने जो कहा है वो तथ्यात्मक रूप से गलत है ना सर, तो आपको करेक्ट करना जरूरी है।
हाँ
कोर्ट ने जो जजमेंट दिया है, क्या आपके पास है?
हाँ करिए करिए, करेक्ट करिए।
क्या आपके पास है?
नहीं, आपके पास तो होगा, पढ़ दीजिए अंजना जी, आपके पास होगा।
हाँ ठीक है, तो मैं पन्ना नंबर 31, अगर हमारे दर्शक भी हैं, पन्ना नंबर 31 और पन्ना नंबर 35, दो पेजेस, पेज नंबर 31, पेज नंबर 35।
मेरे पास है।
दर्शकों के लिए इसीलिए हमने ग्राफिक्स भी बना लिए हैं, वो आपको दिखाते हैं। सीबीआई ने शराब घोटाले मामले में जो कथित भूमिका को लेकर दिल्ली के पूर्व सीएम को, डेप्यूटी सीएम को कहा है, उसको लेकर justice Sanjiv Khanna, justice SVN Shetty ने क्या कहा है मनी ट्रेल को लेकर हम आपको बताते हैं। पन्ना नंबर 31 पर कुलदीप जी ध्यान से सुनिएगा, उन्होंने कहा है on the other hand the excess profit earned by wholesalers, यानी जो होलसेलर, शराब के होलसेलर्स ने कमाई की है 338 करोड़ रुपए की, 5% से की बजाय 12% की। ये बात तो आप स्वीकार रहे हैं, ये बात तो आप स्वीकार रहे हैं कुलदीप जी। अब पन्ना नंबर 25 35 पर आइए, जिसमें कोर्ट ये कहता है कि ये जो प्रॉफिट हुआ है होलसेल डिस्ट्रीब्यूटर्स को 338 करोड़ रुपए का, this constitutes an offence as defined under section 7 of Prevention of Corruption Act relating to a public servant being bribed.
अंजना जी आप पढ़ दीजिए। हाँ
As per the DOE, these are proceeds of crime. समझ गए आप?
अंजना जी, पहली बात देखिए, आपने ऑर्डर पढ़ दिया।
ये एक दो लाइन और पढ़ दीजिए, उसी के नीचे अंजना जी, एक दो
पहली बात मैंने भी
नहीं, उसके नीचे, उसके
लाइन और पढ़
आपसे वही
नीचे
दीजिए, एक दो
कहा
का भी,
लाइन।
कि पांच परसेंट से जो बारह, पांच,
उसके नीचे भी है। This figure can not be disputed.
हाँ वो पढ़
हाँ,
पांच, पांच परसेंट से जो बारह परसेंट हुआ।
दीजिए। हाँ धन्यवाद, धन्यवाद।
वो, वो जो, वो जो पैसा है ना, उसमें साफ लिखा है ये प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत है, और उसमें साफ कोर्ट ने कहा है, जजमेंट में कहा है, पन्ना नंबर 35 और 36 को मिलाकर मैं आपके सामने, इट कॉन्स्टिट्यूट्स, यानी ये एक ऐसा अपराध है जो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के सेक्शन 7 के तहत आता है।
चलिए अंजना जी बोल लीजिए पहले आप। देखिए
ये ग्राफिक्स हटा दीजिए, इसमें डिटेल नहीं लिखा हुआ है, इसको हटा दीजिए, ठीक है।
अंजना जी, अंजना जी, अंजना जी, अब मैं, मैं भी आपसे वही कह रहा हूं कि जो
ये सेक्शन 7 ऑफ प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत आता है, जिसमें relating to a public servant being bribed लिखा है।
उनसे बोलो घंटी हो जाए। मैं कुछ कहूं अंजना जी?
देखिए वही मैं बता रहा हूं आपको, जो कमीशन पांच परसेंट से बढ़ाकर बारह परसेंट हुआ, उसका, उसका फायदा पहुंचा कारोबारियों को, उससे मनीष सिसोदिया जी का कोई लेना देना नहीं है।
नहीं नहीं, कुलदीप जी जवाब देंगे पहले।
पहली बात। अब उनको प्राइमा फेसी में क्या लगा क्या नहीं लगा वो दूसरा विषय है, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं आपके चैनल पे कि आप बताइए कि आज इस केस को चलते हुए एक साल से ऊपर हो चुका है और एक साल में कोई मनी ट्रेल नहीं मिला ईडी को अभी तक। कोर्ट लास्ट टाइम भी कहता रहा कि सबूत लाइए, सबूत नहीं है ईडी के पास, ना एक रुपए की एक पैसे की रिकवरी है, एक पैसे की रिकवरी नहीं हुई है। पैसा किसके पास गया, पैसा कहां पर गया, किसके अकाउंट में गया, ईडी के पास कोई नहीं है। ईडी ने इतनी जांच कर ली, ईडी ने सब कुछ कर लिया, ईडी ने 500 ज्यादा लोगों को उठा लिया, लेकिन ईडी को कुछ नहीं मिला।
चलिए
ये अपने आप में एक पहले तरह का भ्रष्टाचार का मामला है जहां पर ईडी को एक साल में ईडी के हाथ में कुछ नहीं लगा। लेकिन, अ, अंजना जी, ये मामला जो है शराब नीति का नहीं है। आज से पहले भी अरविंद केजरीवाल जी के ऊपर 2015 में जब सरकार बनी थी, जब भाजपा की तीन सीटें आई थी, जब मोदी जी का पूरे देश में चल रहा था और दिल्ली में आके तीन सीटों पर रुक गया, उसके बाद से कहानी शुरू हुई। 400 फाइलें संकुल कमेटी उठा के लेके गई थी। मुख्यमंत्री जी का दफ्तर, उनका ऑफिस, उनका घर, सबको उठा के छानबीन की गई थी। क्या मिला उन फाइलों में? कुछ नहीं मिला अंजना जी। लगातार ये चलता रहा है और लगातार आम आदमी पार्टी को खत्म करने की साजिश जो की जा रही है, इनका यह मकसद है कि अरविंद केजरीवाल जी को जेल में डाले और उसके बाद आम आदमी पार्टी को खत्म कर दे।
चलिए मैं उत्तर दे दूं,
इंडिया गठबंधन में जितनी बड़ी पार्टियां हैं उनके बड़े नेता को जेल में डाला जाएगा, उसके बाद वहां चुनाव लड़ा जाएगा। अरे ऐसे चुनाव जीतोगे क्या लोकतंत्र के अंदर? अरे आमने सामने आके चुनाव लड़ो, टक्कर में चुनाव लड़ो, जनता के लिए तुमने काम किए होंगे, जनता तुमको वोट देगी, हमने काम किए होंगे जनता हमको वोट देगी और जनता तय कर दी।
आपको उत्तर नहीं मिला कोई भी अंजना जी,
और दिल्ली के अंदर ये तीन बार तय हो चुका है, 2015 में तय हुआ, 20 में तय हुआ, उसके बाद निगम चुनाव के अंदर तय हुआ और अब लोकसभा में भी तय हो जाएगा।
घबराए हुए हैं।
इनको जितनी तानाशाही करनी है, जितनी गुंडागर्दी करनी है, अभी अरविंद केजरीवाल जी का नंबर है, वो एक बड़ी पार्टी के नेता है इंडिया गठबंधन के, आज उनका नंबर है, कल हेमंत सोरेन जी का नंबर होगा, परसों अजीत पवार जी उसका नंबर होगा, क्या नाम है तेजस्वी यादव का नंबर होगा।
हम्म ठीक है,
तो लगातार ये पूरी की पूरी भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई होती तो अजीत पवार आज इनकी पार्टी में नहीं होते, जिनको
चलिए अब तो अंजना जी मौका दे दीजिए,
ठीक है,
प्रधानमंत्री कहते हैं, सत्तर करोड़ का घोटे घोटालेबाज कहते हैं, नारायण राणे इनकी पार्टी में नहीं होते आज, हेमंत शर्मा इनके मुख्यमंत्री नहीं होते।
इनके पास कुछ है नहीं आज बोलने के लिए।
ये भ्रष्टाचार का मामला नहीं है, ये मामला डर का है, लोकसभा चुनाव का है और इस डर को ये दिखा रहे हैं आज अंजना जी।
ठीक है, ठीक है।